अस्सलाम वालेकुम everyone, hope you all are doing good. Welcome back to my channel. तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग और इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें मैं आप लोगों को अपनी सारी इंगेजमेंट की जो डिटेल्स हैं वो सारी शेयर करने लगी हूँ। तो पूरी वीडियो को आप लोगों ने एंड तक देखना है और कोई भी क्वेश्चन हो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So let's start the video. तो सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने अपनी ए टू ज़ी सारी शॉपिंग जो है वो एम्पोरियम मॉल से की थी, लाहौर से। तो मैं गई थी अपनी सिस्टर के साथ अपनी सारी शॉपिंग करने और एक ही जगह से मैंने इसलिए परचेज़ किया क्योंकि बीइंग इन हॉस्टल लाइफ हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था कि हम लोग डिफरेंट मार्केट्स में जाएं, लिबर्टी मार्केट जाएं और और मुझे बहुत शॉर्ट टाइम में हर चीज़ जो है वो चाहिए थी, इसलिए मैंने प्रेफर किया कि मैं प्रेट में ही अपना जो है ना वो Dress ढूंढूँ। तो मैंने एम्पोरियम का हर ब्रांड और हर डिज़ाइनर जो है वो विज़िट किया, ठीक है, उनका स्टोर, और बहुत मुश्किल से मुझे जाके एक Dress जो है ना जिस तरह का मैं चाह रही थी, जिस कलर में चाह रही थी, तो उस तरह का मिला है। तो सबसे पहले जी मैं मारिया बी पर गई और वहाँ पर उनका सारा प्रेट जो है मैंने चेक किया और मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगा, जिस तरह का मैं चाह रही थी वो चीज़ मुझे नहीं नज़र आई। तो मैंने बहुत ज़्यादा ब्रांड्स जो हैं वो विज़िट किए थे, मैं उनकी पिक्चर्स या videos जो है वो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। वक्त तक ना मेरा बहुत ज़्यादा मूड ख़राब हो गया था क्योंकि मुझे लग रहा था मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा। और एट the and मैं नक्शी स्टूडियो पर गई, इधर भी ऐसे बस विज़िट करने गई, उम्मीद तो नहीं थी मुझे कि कुछ अच्छा मिलेगा, लेकिन उनकी कलेक्शन जो है बहुत ज़्यादा रीज़नेबल और बहुत ज़्यादा अच्छी लगी हुई थी। I was so happy कि मुझे एग्जैक्ट कलर वैसा ही मिला जो कि मैं चाह रही थी अपनी इंगेजमेंट लुक के लिए। This was the dress जो आपके सामने है पिंक में, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था और पीची पिंक सा ये कलर था।
तो यहाँ पर जी मैंने Dress जल्दी से ट्राई किया और मीडियम साइज़ था ये जो मैंने पहना हुआ है। One bad thing about this dress was कि इसमें ना ही स्मॉल साइज़ अवेलेबल था और मीडियम अवेलेबल था, लेकिन वो सिर्फ डिस्प्ले वाला था, सैम्पल जो होता है। इसके अलावा और उनके पास फ्रेश पीस नहीं थे, तो उन्होंने कहा कि हम आपको जो है ना डिलीवर करवा देंगे आपके घर पे। And I was so confuse at that moment क्योंकि मुझे जल्दी से डिसीजन लेना था कि क्या करूं, क्योंकि मुझे बहुत मुश्किल से एक Dress मिला था मेरी पसंद का और मैं चाह रही थी कि मैं यही पहनूँ अपने इंगेजमेंट पे। तो मेरे पास और कोई सोल्यूशन नहीं था, तो मैंने उनको यही बोला कि आप जो है ना मेरे घर पे डिलीवर करवा देना, लेकिन टाइम पे, क्योंकि ईद के बाद जो है मेरी इंगेजमेंट थी और मुझे जो है ईद से पहले पहले ये चाहिए था अपना Dress, क्योंकि ईद पे ज़ाहिर है डिलीवरीज नहीं होती। एंड they said कि यस मैम, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आपको बिल्कुल टाइम पे पहुंचेगा, अभी तो काफ़ी डेज़ पड़े हुए हैं, तो आपको ना मिल जाएगा, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। मैंने कहा ओके ठीक है। तो उसके बाद ये हुआ कि जब मैं घर पहुंच गई तब भी वहाँ पे Dress जो है डिलीवर नहीं था। और तो इनको मैंने ऑफिशियल पेज पे कांटेक्ट किया, insta पे भी और वैसे भी कॉल्स वगैरह पे भी मैंने इनसे बात की, तो इन्होंने मुझे कहा कि मैम आपको मिल जाएगा, आप टेंशन ना लें। तो तब भी ना मुझे मतलब बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी कि मुझे पता नहीं मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो Dress जो है वो मेरे घर तक डिलीवर नहीं हुआ और मैंने किसी के थ्रू टीसीएस ऑफिस से मंगवाया ख़ुद से, और उस तब जाके जो है ना मेरे तक वो Dress पहुंचा बहुत ही एफर्ट्स के बाद। तो मुझे इन लोगों से ये कंप्लेन है कि इनको प्रॉपर जो है ना सारी arrangements करनी चाहिए थी और डिलीवरी जो है टाइम पर होनी चाहिए थी। इन लोगों ने लेट डिलीवर किया, इसलिए टीसीएस ऑफिस पे भी लेट पहुंचा और इसलिए वो डिलीवर नहीं हुआ। और टीसीएस ऑफिस वाले तो यही बोल रहे थे कि मतलब आपका Dress जो है वो ईद के बाद डिलीवर होगा। तो बहुत ही मुश्किलों से जाके ना मेरे तक वो पहुँचा है।
तो गाइज़ अगर आप लोग इन फ्यूचर इनसे कोई Dress लेना चाहें तो मैं आप लोग को यही कहूँगी कि आप लोग डिलीवरी अगर करवा रहे हैं तो इनसे श्योरिटी करवाएं पहले, उसके बाद जाके अपनी डिलीवरी करवाएं। Here I am sharing the screenshot of this article, ठीक है। ये मुझे थर्टी थाउजेंड का मिला था और यहाँ पे इसकी पिक्चर है और इसका लिंक जो है वो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूँगी, तो आप लोग वहाँ से जाके विज़िट कर सकते हैं। और आर्टिकल नंबर और फर्दर डिटेल्स जो हैं वो आप लोग इनसे ही कांटेक्ट करके पूछ लीजिएगा, क्योंकि अभी मुझे बिल्कुल भी भूल चुका है सारा कुछ कि मतलब आर्टिकल नंबर क्या था और सारा Dress कोड जो भी था वो सारा कुछ मुझे भूला हुआ है, और ना ही मेरे पास अभी कोई पिक्चर है जो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। वीडियो के एंड में जाके मैं आप लोगों के साथ डिटेल्स जो हैं वो शेयर करती हूँ, इसका एम्ब्रॉयडर्ड वर्क और डिटेल्स में जिस तरह भी इसका गरारा वगैरह है तो वो सारा कुछ शेयर करती हूँ। तो अब बात कर लेते हैं शूज़ की। तो आ, मुझे चाहिए थी एक ब्लॉक हील टाइप कुछ, या सैंडल्स, या फिर मतलब कुछ फ्लैट में चाहिए था जो कि मुझे कैरी करना इजी रहे। एक तो इतना हैवी Dress और उसके साथ फिर अगर पेंसिल हील पहन ली जाए तो फिर उसको कैरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो सबसे पहले मैं अलमास पे गई थी और वहाँ की कलेक्शन मुझे कुछ ख़ास पसंद नहीं आई थी। बाद जी मैंने स्टाइलो भी विज़िट किया और यहाँ पर जी मैं बोरजान में बैठी हूँ। उनकी ये वाली जो हील है ना मुझे बहुत अच्छी लगी थी, इसका कलर और इसका जो शेप थी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी मुझे। लेकिन मैंने फिर ये नहीं ली क्योंकि ये एग्जैक्ट वो पिंक कलर नहीं था जो कि मैं चाह रही थी अपने Dress के साथ, जो पेटल पिंक और इस तरह का था ना। उसके बाद जी मैं इंसिग्निया आ गई और इनकी भी बहुत अच्छी कलेक्शन लगी हुई थी, बट मुझे जो कलर चाहिए था वो नहीं था। बहुत मुश्किल से मुझे ये वाला आर्टिकल इनका पसंद आया, बट अनलकीली इसमें भी मेरा साइज़ जो अवेलेबल नहीं था और ये लास्ट पीस इनके पास पड़ा था। तो सबसे लास्ट में मैं ई सी एस गई थी और वहाँ पर मुझे ये वाला आर्टिकल बहुत ज़्यादा पसंद आ गया था और ये मैंने परचेज़ किया था। और इसकी जो videos हैं और पिक्चर्स हैं वहाँ से मैं क्लिक करना भूल गई, उनको रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो ये एक ब्लॉक हील थी और शिमरी सी थी और बहुत मतलब ज़्यादा ओवर भी नहीं थी और ज़्यादा मतलब कि लाइट वेट भी नहीं थी, बहुत ज़्यादा मतलब एलिगेंट सी डिसेंट सी लुक थी इसकी। तो मैंने यही वाली परचेज़ कर ली। तो अब बात कर लेते हैं Jewellery की। तो मुझे एक सेट चाहिए था जिसमें मुझे ओवरऑल हर चीज़ एक ही तरह की मिल जाए, मतलब डिफरेंट चीज़ें नहीं लेना चाह रही थी मैं। तो एम्पोरियम पे बहुत ज़्यादा Jewellery स्टोर्स और स्टॉल्स वगैरह मैंने विज़िट किए, बट मुझे ऐसी चीज़ नहीं मिली। और जब स्टाइलो गई तो मुझे ये वाला सेट नज़र आया, उनके डिस्प्ले पे ही पड़ा हुआ था और ये एग्जैक्ट वैसा ही था जो कि मेरे Dress का कलर था, तो मैंने इसी को ही फिर परचेज़ कर लिया और ये मुझे नाइन थाउजेंड समथिंग का मिला था। यह मुझे सही से याद नहीं है, ये कुछ कैरेट का था सेट और बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छी क्वालिटी थी और बिल्कुल भी मेरी स्किन को जो है ना इसने डैमेज नहीं किया। मतलब कि जिन लोगों की सेंसिटिव स्किन होती है ना तो वो आर्टिफिशियल Jewellery जब पहने तो उनको रैश हो जाते हैं, तो मुझे इस तरह होता है। लेकिन ये वाला सेट पहनने के बाद बिल्कुल भी मुझे इस तरह का कुछ फील नहीं हुआ था और उस टाइम पे थोड़ी गर्मी भी थी और मुझे बिल्कुल भी मतलब इससे कोई मसला नहीं हुआ था। तो जैसा कि आप लोग को अभी नज़र आ रहा है, इसके साथ एक नेकलेस था और दो इयररिंग्स थे और साथ एक बिंदी थी और ये बहुत अच्छा लग रहा था पहना हुआ।
तो अब बात कर लेते हैं क्लचेस की। तो मैंने क्लच जो है वो भी स्टाइलो से ही परचेज़ किया था। So this is my clutch and it was around six K और ये बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। इसकी चेन पे पर्ल्स हैं।
और इसकी बॉडी भी बहुत शिमरी सी और बहुत प्यारे से पेटल पिंक कलर में थी और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था ये। तो इस तरह से ये ओपन होता था और इसकी टू साइड चेन्स थी ये इस तरीके से। और ये क्लच हैंड में कैरी करके भी बहुत प्यारा लगता है और इस तरह से आप इसको चेन के साथ भी उठा सकते हो, बहुत प्यारी इसकी लुक आती है। तो अब जी Jewellery की बात कर लेते हैं। तो मैंने बैंगल्स जस्ट पहनी थी, बाकी मेरा सेट ही था और ये बैंगल्स मुझे पीआर में आई हुई थी। And these are from Miraj accessories और इनकी बहुत अच्छी कलेक्शन है और बहुत अच्छी बैंगल्स थी, बहुत अच्छी क्वालिटी की और अभी तक मेरे पास ये पड़ी हुई हैं और बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं हुई, बिल्कुल भी इनको कोई मतलब कि दाग नहीं लगा, बिल्कुल भी काली नहीं हुई ये और बिल्कुल इस तरह की हैं, नीट एंड क्लीन इस तरह ही मेरे पास पड़ी हुई हैं। चलें जी, शॉपिंग तो सारी हो गई है डन। अब मैं आप लोगों के साथ सारी arrangements वगैरह और जो भी मैंने menu रखा था उसकी डिटेल्स जो है वो शेयर करती हूँ। तो मेरा सारा सेटअप और arrangements जो थी इंगेजमेंट की वो सब मेरे घर में ही हुई थी। तो सारा सेटअप जो है वो मेरे घर के लिविंग रूम में हुआ था और इस तरह का स्टेज जो है वो हमने बनवाया था। So it was a close family function और ज़्यादा लोग यहाँ पे इनवाइटेड नहीं थे, मेरे इन लॉज थे और मेरी फैमिली थी, इसके अलावा और कोई भी नहीं था। तो इसलिए ये सेटअप जो है घर में ही हुआ सारा। तो मेकअप की बात आ जाती है, मेकअप मैंने अपना सारा खुद किया था और ये सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो मैंने यूज़ किए थे। मैं मैंने मेकअप खुद करना प्रेफर किया क्योंकि मैं बहुत ही मतलब यूनिक सी और डिसेंट सी लुक जो है वो अचीव करना चाह रही थी, क्योंकि ऑलरेडी मेरा Dress जो है इतना हैवी था। तो मैं चाहती थी कि मैं मतलब लाइट वेट मेकअप करूं ताकि मेरा Dress जो है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हो इंस्टेड ऑफ माय मेकअप। तो मैंने ख़ुद से मतलब पिंकी पीच टाइप मेकअप जो है वो सारा किया था। And this was my look. और मैंने हाथों पे दोनों हैंड्स पे सेम जो है वो मेहंदी लगवा ली थी और बहुत ही लाइट पिंक कलर में, बेबी पिंक कलर में मैंने नेल पेंट लगाया था। तो यहाँ पर जी ये सारा सेटअप जो है हमारे ड्राइंग रूम में हमने अरेंज किया था।
All credit goes to my family जिन्होंने इतनी एफर्ट करके ये सारा कुछ अरेंज किया। अब बात कर लेते हैं menu की। तो menu में था बिरयानी, शामी कबाब थे, चिकन कोरमा था, मटन कोरमा था और इसके अलावा दाल भी थी और साथ कोल्ड ड्रिंक्स थी और साथ नान और पराठा वगैरह था। तो इंगेजमेंट सेरेमनी के बाद हम लोगों ने केक कटिंग की थी और ये केक मैंने अपने ही सिटी से जो है वो कस्टमाइज ऑर्डर करवाया था। मैंने इनको पिंटरेस्ट रेफरेंसेस शेयर किए थे, लेकिन ये उस तरह का नहीं था जिस तरह का मैं चाह रही थी, बट अब जो आया था उसी को कट करना था। तो यहाँ पर जी Dress डिटेल्स जो हैं वो आप लोग देख लें, इस पर किस तरह का वर्क हुआ हुआ है। ये इस तरह का गरारा था और फुल एम्ब्रॉयडर्ड था, फ्रंट से भी बैक से भी, और बहुत ही हसीन इस पे वर्क हुआ हुआ है, सारा मशीन वर्क है। और ये आप लोग डिटेल्स चेक करें। टॉप से ये कुछ इस तरह का था, इस पे इस तरह की लाइंस वाली लेस लगी हुई है और ऊपर इसकी हुक भी थी, सही है। तो ये हो गया इसका फ्रंट और ये है जी इसका बैक, और बैक भी बिल्कुल सेम है।
अब जी इसकी कुर्ती की बात कर लेते हैं तो ये बहुत अच्छी लेंथ में थी, मतलब बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं थी, बहुत ज़्यादा लंबी भी नहीं थी, बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसी थी कि मतलब बुरी नहीं लग रही थी पहनी हुई। और इसके साथ इस तरह की डोरी भी थी, बहुत प्यारी लग रही थी। और बॉर्डर पे भी इस तरह का वर्क था और इसके बॉर्डर पर इस तरह के पर्ल्स लगे हुए थे कॉपर कलर में, फ्रंट और बैक दोनों साइड पे। और ये देखें आप लोग, स्लीव्स जो हैं फुल एम्ब्रॉयडर्ड हैं और ये पूरा मशीन वर्क है और इस तरह की डोरी है जो कि बैक पे थी, ये यहाँ पे फ्रंट पे मैं आपको दिखा रही हूँ। और ये आप लोग गला चेक करें इसका, यहाँ पर भी लाइट कॉपर से कलर में छोटे छोटे पर्ल्स लगे हुए थे और ये इसकी डोरी आ गई और ये इसका टोटल गला है। अब आ जाते हैं इसकी बैक साइड की तरफ। तो बैक पे इस तरह का पैच है और बैक से स्लीव्स भी जो हैं वो एम्ब्रॉयडर्ड ही हैं जैसे फ्रंट पे हैं और बैक पे डोरी भी है। तो ये है जी इसकी कंप्लीट लुक। तो अब जी इसके दुपट्टे की बात कर लेते हैं। दुपट्टा भी इसी तरह है, फुल एम्ब्रॉयडर्ड, इसका बॉर्डर पूरा, और ये फुल Dress जो है पूरा ऑर्गेन्जा में था और इसके नीचे जो है उन्होंने एक लेयर लगाई हुई थी जो कि शर्ट और गरारे के नीचे थी। इस तरह का ये है दुपट्टा। बॉर्डर चेक करें और वर्क चेक करें आप लोग, कितना क्लीन वर्क है, neat and clean. So this is my overall dress and माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा Dress था और बहुत अच्छी प्राइस में मुझे मिल गया था। एंड अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग वाज परफेक्ट। और thanks to my family जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया और मेरे सारे arrangements और हर चीज़ जो है उन्होंने टॉप नॉच रखी। तो ये थी गाइस मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि ये आप लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। आप लोग को कुछ ना कुछ आइडिया हुआ होगा कि घर में किस तरह अरेंजमेंट करते हैं। So if yes, do give a thumbs up to this video. इंशाल्लाह हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।